So hello everyone, welcome back to my channel Achiever B S E B. तो बच्चों आज हम लोग देखने वाले हैं Bihar board biology class twelfth के बोर्ड एग्जाम में आने वाले V V I questions. हम लोगों ने चैप्टर नंबर टू का पार्ट वन देखा था। चैप्टर नंबर टू कौन सा है? रिप्रोडक्शन इन फ्लावरिंग प्लांट। मैंने इसका देखा था पार्ट वन में चालीस क्वेश्चन, वन से लेकर के चालीस क्वेश्चन तक, ठीक। चलिए आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं इकतालीस से लेकर के अस्सी क्वेश्चन, मतलब इकतालीस से लेकर के अस्सी क्वेश्चन, अस्सी क्वेश्चन है जो हम लोग देखेंगे आज, ठीक। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा अंत तक देखिए, ठीक है बच्चा लोग। ये कौन सा है आपको चैप्टर नंबर टू का रिप्रोडक्शन इन फ्लावरिंग प्लांट का है, पार्ट नंबर टू वीडियो है, ठीक, ट्वेल्थ क्लास का V V I most important question. चलिए बच्चा लोग हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं forty number forty one number question. Forty one number question में क्या है, फोर्टी तक हम लोग देख लिए थे, ठीक। चलिए देखते हैं क्या दिया हुआ है, सो पढ़िए। Milky water of green coconut is, मतलब हरे नारियल का दूधिया पानी, मतलब इसमें से है जो कौन सा ऑप्शन है, मतलब हरे नारियल का दूधिया पानी, ठीक। तो चलिए इसका ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है लिक्विड फीमेल गैमीटोफाइट, और बी में दिया हुआ है secretion of seed coat, C में दिया हुआ लिक्विड इंडोस्पर्म, और डी में दिया हुआ है डीजनरेटेड न्यूक्लियर टिश्यू। तो इसका सही आंसर क्या है बच्चा? इसका सही आंसर आपको क्या है? इसका सही आंसर है आपको सी नंबर, क्या है? लिक्विड इंडोस्पर्म। क्या है? लिक्विड इंडोस्पर्म। क्या है क्वेश्चन नंबर इकतालीस का? Milky water of green coconut is, milky water of green, हरे नारियल का दूधिया पानी, ठीक। चलिए तो इसका कौन सा आंसर सही है? लिक्विड इंडोस्पर्म। इसमें क्या जो होता है, इसको हिंदी में क्या कहते हैं लिक्विड इंडोस्पर्म को? तरल मादा युग्मो युगम युग्मकोदिभदी, युग्मकोदिभदी क्या कहते हैं? युग्मकोदी। इसमें जो होता है क्या होता है, वह एक तरह से मतलब सीड, जो जैसे सीड होता है, seed whose function to provide nourishment, मतलब पोषण देने का और डेवलपिंग एम्ब्रायो, एम्ब्रायो को मतलब डेवलप्ड करने का अथी करता है। और क्या चीज, seeds whose function that to provide nourishment, nourishment पोषण देने का काम करता है और टू the developing embryo. तो इसका सही आंसर क्या है बच्चा लोग? हम लोगों ने देखा लिक्विड इंडोस्पर्म है जो सही आंसर है सी नंबर। क्या है? हरे नारियल का दूधिया पानी, मतलब हरे नारियल का दूधिया पानी, इसमें से कौन सा ऑप्शन है जो सही है? तो इसका सही आंसर है लिक्विड इंडोस्पर्म, तरल मादा युग्मकोद्भदी। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू में। फोर्टी टू में क्या दिया हुआ? फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन है what is fertilization. Fertilization है जो क्या है, क्या है फर्टिलाइजेशन? फर्टिलाइजेशन का आप लोग है जो क्या चीज़ जानते हैं? फर्टिलाइजेशन का जो दिया हुआ है फुल फॉर्म फर्टि जो मतलब एक मेल गैमिट और फीमेल गैमिट है जो फ्यूज करता है और फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होता है। द इसमें जो है जो मतलब बहुत बेहतर ढंग से है जो क्या चीज़ इसका सबसे अच्छा है, जो मतलब एक मेल गैमीट एक फीमेल गैमीट है जो फ्यूज करता है फर्टिलाइजेशन का है जो प्रोसेस होता है। क्या होता है? फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होता है। इसका सही आंसर जो मतलब सही से क्या समझिए फर्टिलाइजेशन किसको कहते हैं। जो फर्टिलाइजेशन जैसे टू टाइप का होता है बच्चा लोग, एक एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, एक इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है। क्या होता है? एक एक्सटर्नल एक इंटरनल, ठीक। तो इसका क्या चीज़ इसमें से बोल रहा है, what is fertilization, मतलब फर्टिलाइजेशन क्या है, मतलब फर्टिलाइजेशन क्या, निषेचन, मतलब ये कहते हैं निषेचन क्या होता है, ठीक। तो इसका सही मतलब जो आंसर होता है fusion of male gamete and female gamete is called fertilization. मतलब स्पर्म और ओवम मतलब जो दोनों फ्यूज करता है और क्या चीज़ फ्यूजन करके जाइगोट का जो फॉर्मेशन होता है, क्या होता है, जो स्पर्म होता है। देखिए ये है आपको स्पर्म है, क्या है, स्पर्म है, और ये है आपको ओवम है, क्या है, ओवम है। ये आपको हो गया स्पर्म हो गया, ये आपको ओवम हो गया, क्या हो गया, ओवम। और ये मतलब फ्यूजन करके जाइगोट का फॉर्मेशन किया, क्या फ्यूजन करके जाइगोट का फॉर्मेशन किया, ये हो गया आपका जाइगोट, क्या हो गया, जाइगोट हो गया। क्या हो गया बच्चा लोग, इस ये हो गया आपका जाइगोट हो गया, क्या हो गया, जाइगोट हो गया, जाइगोट का फॉर्मेशन किया। इसी को कहते हैं फर्टिलाइजेशन का सबसे अच्छा उदाहरण, मतलब जो एक मेल गैमीट और एक फीमेल गैमीट का जो फ्यूजन होता है उससे जो फर्टिलाइजेशन होता है, वही the fusion of male gamete and female gamete is called fertilization. इसका सही आंसर क्या है, the fusion of male gamete and female gamete is called fertilization. तो इसमें कौन सा आंसर आपको सही दिया हुआ है, देखिए इसमें, चलिए ऑप्शन नंबर क्या दिया हुआ है, ए में दिया हुआ fusion of egg and male nucleus, B में दिया हुआ fusion of egg and secondary nucleus, और सी में दिया हुआ fusion of egg and synergist, D में दिया हुआ नन। तो इसका सही आंसर क्या है, ए नंबर है जो आपको सही आंसर है। मैंने क्या बतलाया, fusion of egg and male nucleus, मतलब एक बोले ना स्पर्म और ओवम्स के साथ फ्यूजन होता है तो एक जाइगोट का फॉर्मेशन करता है, वही फर्टिलाइजेशन प्रोसेस आपको कहलाता है। टू टाइप का मतलब फर्टिलाइजेशन होता है, एक्सटर्नल होता है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक। वही जो जाइगोट बनता है, जाइगोट का उदाहरण मतलब बतला रहे हैं, मतलब what is zygote अगर पूछा जाए तो क्या होगा, when male gamete fuses with female gamete to form new single cell this is called zygote. मतलब मेल गैमीट और फीमेल गैमीट का हम उस समय समझाए ना, क्या समझाए, स्पर्म और ओवम है जो मतलब फ्यूजन हुआ वहां पर, फ्यूजन करके क्या जाइगोट का फॉर्मेशन किया, क्या किया, जाइगोट का फॉर्मेशन किया, तो वही हुआ ना। देखिए मैंने क्या डिफिनीशन बतलाया जाइगोट का। जाइगोट अगर बाय the way आपसे पूछा जाए कि what is zygote, मतलब लिखने के लिए क्या बतलाएगा, when male gamete fuses with, मतलब मेल गैमीट और मतलब फीमेल गैमीट के साथ फ्यूजन होता है और न्यू सिंगल सेल का फॉर्मेशन होता है, उसको हम जाइगोट कहते हैं। क्या कहते हैं, जाइगोट कहते हैं, ठीक है बच्चा लोग। और ये जो होता है फर्टिलाइजेशन फर्टिलाइजेशन है जो टू मतलब टू टाइप हो, मतलब दो तरीके से होता है, एक एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, एक है जो इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक। चलिए तो एक्सटर्नल मतलब समझ लीजिए थोड़ा सा, ये भी एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन है। एग्जांपल हम बतलाते हैं, इसका हम डिफिनीशन उतना नहीं आग मतलब लेकर के जाएंगे, एग्जांपल बतलाते हैं। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन किसके साथ, जो मतलब फ्रॉग हो गया, फिश हो गया, ये सब के साथ है जो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक। और हम लोग हो गए जब मतलब ह्यूमन हो गया, कैट, डॉग, काउ, ये सब के साथ है जो क्या होता है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे क्वेश्चन नंबर, इसका सही आंसर क्या देखा, fusion of egg and male nucleus. क्या a male nucleus, fusion of egg and male nucleus, मतलब एक क्या हो गया, एक मतलब हम आपको बतलाए ना कि एक हो गया स्पर्म और ओवम, तो स्पर्म हो गया मेल न्यूक्लियस, वो हो गया स्पर्म और ओवम हो गया, दोनों फ्यूज किया था, जाइगोट का फॉर्मेशन हुआ, उसी प्रोसेस को हम मतलब जो कहते हैं फर्टिलाइजेशन। तो क्या बोलेंगे फर्टिलाइजेशन का सही मतलब अगर डिफिनीशन लिखने के लिए तो fusion of male gamete and female gamete is called fertilization, एकदम सीधा जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर क्या पूछा गया है फोर्टी थ्री में। फोर्टी थ्री में पूछा गया in which of the following plants does cleistogamy occurs. तो इसका ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ धतुरा, बी में है पेंटिमिना, सी में दिया हुआ कोमिलिया, डी में दिया हुआ है कैलेडोलस। तो इसका सही आंसर क्या है, सी नंबर है जो आपको इसका सही आंसर है। क्या है, सी नंबर है जो आपको इसका सही आंसर है। क्या है, सी नंबर है जो आपको इसका सही आंसर है। आंसर में क्या दिया हुआ है, कोमिलिया is a मतलब जो है सही आंसर है, C O double M E L I N Commelina है जो आपको सही आंसर है। क्या है, in which of the following plant does not occurs, मतलब जो एक ऑप्शन दिया धतुरा, पेंट्यूनिया एंड कोलिना एंड ग्लैडियोलस, ठीक। तो इसका सही आंसर क्या है, सी नंबर है जो आपको सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर में क्या पूछा गया। फोर्टी फोर में पूछा गया the part of flower in which two generation is found, मतलब इसमें बोल रहा है the part of मतलब जो फ्लावर का जो पार्ट है इन मतलब in which two generation is found, मतलब दो जनरेशन में है जो फाउंड करता है। तो इसका जो सही आंसर क्या है इसका, चलिए ऑप्शन देखते हैं। पहले ऑप्शन में दिया हुआ जर्मिनेटेड पोलन ग्रेन्स, बी में दिया हुआ सीड, सी में दिया हुआ अनफर्टिलाइज्ड ओव्यूल, डी में दिया हुआ एम्ब्रायो। और इसका सही आंसर क्या है बच्चा लोग, सीड है, बी नंबर है सही है। देखिए सीड क्या है, मतलब seed inside the fruit consist two generation. Seed है मतलब जो सीड के मतलब seed inside the fruit consist two generation, मतलब दो जनरेशन कंसिस्ट करता है, ठीक। इसमें लिखा हुआ ना टू जनरेशन is found, मतलब सीड में क्या चीज, सीड में seed inside the fruit consist two generation, सीधा आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव में। फोर्टी फाइव में क्या पूछा गया, the most common type of ovules in angiosperm. क्या दिया हुआ, the most common Type of ovules in in angiosperm, मतलब ओव्यूल्स मतलब एंजियोस्पर्म में। चलिए ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ एम्फ्रियो एम्फीट्रोपस, बी में दिया हुआ एट्रोपस, सी में दिया हुआ एनाट्रोपस, डी में दिया हुआ साइनोट्रोपस। तो इसका सही आंसर क्या होगा बच्चा लोग? इसका सही आंसर है आपको सी नंबर। क्या दिया हुआ? सी नंबर है जो आपका सही है। क्या दिया हुआ सी नंबर में? एनाट्रोपस। क्या दिया हुआ? एनाट्रोपस। इसमें जो होता है बच्चा क्या होता है, the most common type of ovule is known as, मतलब is the anatropous. क्या? एनाट्रोपस। जो मोस्ट the most common इसमें दिया हुआ the most common type of ovules in angiosperm, तो इसमें जो है हम बतला रहे हैं the most common type of ovules is the anatropous ovule found in angiosperm. दिया हुआ ना ओव्यूल फाउंड इन मतलब किसमें? एंजियोस्पर्म में। तो इसका सही आंसर क्या है? एनाट्रोपस। एनाट्रोपस इसका मतलब जो है सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर छियालीस में। छियालीस में क्या पूछा गया है? छियालीस में है what will be chromosome number in aleurone layer of cells if the following if the number of chromosome in synergid of a plant species is eight. इसका ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है सोलह, बी में दिया हुआ चौबीस, सी में बत्तीस, डी में आठ। तो इसका जो है क्या है सिनिज, देखिए सिनिर जो हुआ सिनिजरिड वो है, सिनिजरिड क्या है, एक हैप्लॉइड इन नेचर है, हैप्लॉइड इन नेचर। और ये जो है हैप्लॉइड है वो ये इसमें बोल रहा है क्या है, इसमें एट है, एट क्या है सिनिजरिड और हैप्लॉइड इन नेचर दस एन मतलब एट है। द इसका जो है एलरेंस लेयर ये है वो ट्रिप्लॉइड है नेचर का, क्या है ट्रिप्लॉइड नेचर। और एलरेंस लेयर है विल और three N number of chromosome, क्या है three number of aleurone layer है जो क्या है will have three number of chromosome that is मतलब थ्री एन हुआ। और यहाँ पर दिया हुआ हमको स्पेसीज क्या plant synergy of a plant species is eight, तो हम उसको मल्टीप्लाई करेंगे जैसे दिया हुआ है क्या है, मैंने क्या बोला इसमें जो हुआ synergy और haploid nature in N equal to क्या है एन हैप्लॉइड इन एट दिया हुआ, ठीक। और इसका जो है मैंने बोला aleurone layer is a triploid in nature, और एलरेंस लेयर जो है ट्रिप्लॉइड है इन नेचर, क्या है ट्रिप्लॉइड इन नेचर। और ये जो बोल रहे हैं हम the aleurone layer will be, इसको है जो थ्री एन नंबर होता है, तो इसमें जो दिया हुआ है ऊपर में क्या दिया हुआ, तो हम इसको लिखेंगे three N equal to N into eight लिखेंगे, तो मेरा कितना होगा twenty four chromosome are present in aleurone, क्या होगा ट्वेंटी फोर।
ट्वेंटी क्या होगा, twenty four chromosome are present in aleurone. क्या होगा, twenty eight twenty four chromosome present in aleurone. इसका क्या होगा, ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फोर है जो इसका सही आंसर होगा। तो चलिए इसमें ऑप्शन हम लोगों ने देखा था, ऑप्शन में क्या क्या दिया हुआ था इसका forty four num forty six number question में क्या दिया हुआ था, सोलह था, चौबीस था और बत्तीस था, आठ था। तो इसका सही आंसर क्या होगा बच्चा लोग, इसका सही आंसर है बच्चा लोग आपको चौबीस है, बी नंबर है जो आपको सही है। मैंने क्या बतलाया, three into eight, three in मतलब जो इसमें जो दिया हुआ aleurone layer will be three N, three N number of chromosome. तो इसको हमने मैंने मल्टीप्लाई इसमें दिया हुआ ना eight, तो three into eight twenty four है, twenty four chromoso chromosome present in aleurone. क्या है, प्रेजेंट इन मतलब एलरियन एलरियन में है ट्वेंटी फोर क्रोमोजोम है जो उपस्थित होता है। ठीक, चलिए इसका मैंने देखा क्या देखा, ट्वेंटी फोर सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते देखते हैं फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन में क्या लिया, lever mechanism of pollination is found in, मतलब इसमें दिया हुआ है पराग का लेवल मैकेनिज्म पाया जाता है, मतलब क्या पाया जाता है, इसमें से कौन सा ऑप्शन है जो सही है, क्या है फॉन्ड, इसमें फॉन्ड करने के लिए बोला। चलिए तो इसका सही ऑप्शन देखते हैं। ए नंबर दिया हुआ एन थ्री इन एंथ्रीनियम एंड बी में दिया फिकस, सी में वीट और डी में सलाइवा। इसका जो होता है क्या होता है सुनिए, इसका कौन सा forty forty seven number question है। चलिए तो इसका क्या होता है, पोलिनेशन है जो, देखिए एक pollination mechanism in saliva are unique layer type, क्या है layer type, and the flower in a flower in these genus are arranged to a thyanesis inflorescence. क्या है, थाइनेसिस इन फ्लोरेंस। और और इसमें क्या होता है, they are attractive and well do adapted for a cross pollination through the agency of insect. तो इसका जो है क्या दिया हुआ, मैंने क्या बोला शुरू में ही सुनिए आप फर्स्ट लाइन को, मैंने बोला pollination mechanism in saliva is a unique layer type. क्या है, यूनिक लेयर टाइप। इसमें आपको क्या दिख रहा है, डी नंबर है जो आपको सही जा रहा है। क्या है, डी नंबर सलाइवा है जो आपको सही ऑप्शन जा रहा है। क्या जा रहा है, सलाइवा है जो आपको सही आंसर जा रहा है। क्या है, सलाइवा है जो आपको सही, डी नंबर है जो सही आंसर जा रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस में। अड़तालीस में क्या पूछा गया है, डबल फर्टिलाइजेशन रिजल्ट इनटू, मतलब डबल फर्टिलाइजेशन होता है और क्या मतलब जो होता बनता है उसका मतलब जो रिजल्ट मिलता है उसको मतलब क्या कहते हैं। चलिए तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है कोटिलेडन्स, बी में दिया हुआ ओव्यूल, सी में दिया हुआ इंडोस्पर्म, डी में दिया हुआ एम्ब्रायो। तो इसका सही आंसर क्या है बच्चा, इसका सही आंसर है आपको सी नंबर है जो सही आंसर है, इंडोस्पर्म है जो सही, क्या है इंडोस्पर्म है जो आपको सही आंसर है। क्या है, इंडोस्पर्म है जो आपको सही आंसर। डबल फर्टिलाइजेशन जो होता है तो डबल फर्टिलाइजेशन होता है और जो रिजल्ट मिलता है उसको मतलब इंडोस्पर्म। इसमें क्या होता है जो सुनिए, इसमें जो होता है the pro the जो जिस जो मतलब डबल फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होता है उसके बारे में बतला रहे हैं। इसमें क्या होता है, the two the two sperm cells in which one sperm fertilize the egg cell, ठीक, और फॉर्मिंग the diploid zygote, और फॉर्म करता है डिप्लॉयड जाइगोट को। The other sperm fuses with the two polar nuclei, मतलब जो अदर स्पर्म होता है फ्यूजेज करता है किसके साथ, टू टू पोलर न्यूक्लियाई के साथ, फॉर्मिंग the triploid. और फॉर्मिंग मतलब क्या फॉर्म करता है, ट्रिप्लॉइड ट्रिप्लॉइड सेल का, ठीक, triploid cell that developed into two endosperm, developed into the endosperm, और क्या चीज बनता है, endosperm. These two fertilization event are called double fertilization. इसी को हम क्या कहते हैं, डबल फर्टिलाइजेशन। इसी को क्या कहते हैं, these to fertilisation event, मतलब इस घटना मतलब जो इवेंट are called as, इसको डबल फर्टिलाइजेशन कहते हैं। क्या, तो इसका जो सही आंसर है क्या, मैंने बीच में है जिसको मतलब मैंने बतलाया उस लाइन में आपको है जो कैसे है जो इंडोस्पर्म वो बनता है जो उसमें बतलाया, क्या इसका है, फिर से एक बार हम मैंने ब, हम बतला देते हैं। अगर बाय the way अगर इसको मतलब लिखने के लिए आपको दे दे कि दो लाइन चाहे चार लाइन में मतलब इसको शॉर्ट नोट कीजिए, तब लिख क्या सकते हैं, ये लिख सकते हैं डबल फर्टिलाइजेशन का। अगर पूछ दे कि what is double fertilization, चाहे रिजल्ट मतलब जो दिया हुआ है उस टाइप से, तो आप क्या लिख सकते हैं, the two sperm cells in which one sperm fertilizes the egg cell forming a diploid, और डिप्लॉयड का फॉर्मिंग करता है diploid, forming a diploid zygote, diploid zygote, the other sperm fuses with the two polar nuclei, और दो पोलर न्यूक्लियाई के साथ फॉर्मिंग ट्रिप्लॉइड सेल, और forming triploid cell that develops into endosperm, और इंडोस्पर्म डेवलप क्या जी यहाँ पर जैसे दिया रिजल्ट इन टू क्या, तो इंडोस्पर्म। तो these two fertilization event are called double fertilization, ठीक। तो इसका सही बच्चा क्या आंसर, इसका क्या चीज है, इसका डबल फर्टिलाइजेशन रिजल्ट इनटू, इसका अड़तालीस का सही आंसर आपको क्या जाएगा, इसका अड़तालीस का सही आंसर आपको है सी नंबर इंडोस्पर्म। क्या है, सी नंबर इंडोस्पर्म। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर उनचास में। उनचास में दिया हुआ hypo hypanthodium hypanthodium inflorescence is found in, मतलब कहाँ फाउंड करता है हाइपोथेडियम इन्फ्लुएंस। तो चलिए, तो इसका ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ पीपल, बी में दिया हुआ तुलसी, सी में दिया हुआ सैगुन और डी में दिया हुआ मदार। तो इसका सही आंसर क्या है, ए नंबर है। और ये जो दिया हुआ है आपको पीपल भी होगा और फीक भी होता है, फीक जिसको हम लोग अंजीर कहते हैं, क्या कहते हैं, अंजीर, F I F I G fig, fig means अंजीर होता है एक, ठीक। तो इसमें नहीं दिया हुआ है तो इसका सही आंसर जा रहा है ए नंबर पीपल है, ठीक। तो अगर वो भी रहता तो आपको दिया रहता बोथ के साथ, चाहे ऑप्शन मतलब अगर बाय the way people यहाँ पर नहीं रहता तो फिग रह सकता था। फिग भी होता है क्या, in Hypothidium inflorescence is found in fig भी हो सकता था, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी में। फिफ्टी में पूछा गया है in which of the following there is formation of seed but not flower. इसमें बोल रहा है in which of the following formation मतलब सीड का फॉर्मेशन करता है बट not flower का है जो फॉर्मेशन नहीं करता है, ठीक। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ मेज, बी में दिया हुआ मिंट, सी में दिया हुआ पीपल, डी में पाइनस। इसका सही आंसर क्या जाएगा बच्चा लोग, इसका सही आंसर जाएगा डी नंबर पाइनस में है जो मतलब सीड का फॉर्मेशन करता है और फ्लावर का फॉर्मेशन नहीं करता। क्या इसका है जो आपको कौन सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर पचास का है। क्या दिया हुआ है, दिया हुआ formation of seed but not formation not flower. क्या सीड बट not flower मतलब फ्लावर मतलब सीड का फॉर्मेशन करता है फ्लावर का फॉर्मेशन नहीं करता, ठीक। तो इसका सही आंसर क्या जाएगा, डी नंबर पाइनस है जो इसका सही आंसर जाएगा। क्या है पाइनस। तो सुनिए, तो इसको मतलब पाइनस क्या था, पाइनस एक है जो जिम्नोस्पर्म है और and ovules lies to uncovered on the megasporophylla, क्या है अस्प्रोलिया, and hence this do not have flower. मतलब सुनिए, Pinus is a gymnosperm, Pinus है जो एक gymnosperm and ovules lies in the covered on covered on the megasporophyll, hence the don't मतलब जो हेंस this don't मतलब do not have flower, मतलब उसके पास है जो फ्लावर का फॉर्मेशन नहीं होता है, सिर्फ है जो पाइनस है जो सीड का फॉर्मेशन मतलब उसमें है जो सीड का फॉर्मेशन होता है और फ्लावर का, और पाइनस है जो जिम्नोस्पर्म है, ठीक, और उसमें मतलब ओव्यूल्स होता है, ठीक, और जिम्नोस्पर्म है पाइनस, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन में। फिफ्टी वन में क्या पूछा गया, which one is land fruit in the following. इसमें से चलिए ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ पोटैटो, सी में दिया, बी में दिया हुआ है ग्राउंडनट, सी में दिया हुआ ओनियन, डी में टर्मरिक। तो इसका सही आंसर सब देखिए इसमें है जो सब है जो होता है जो लैंड मतलब ज़मीन के अंदर होता है सब होता है, लेकिन इसमें जो है आपको क्या दिया हुआ है लैंड फ्रूट, इसमें मोल रहा है फल, लेकिन आपको ये जो तीन दिया हुआ है सब्जी में प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए में क्या था, पोटैटो था, बी में था ग्राउंड नट। तो ग्राउंड नट आपको क्या चीज़ में आता है, ग्राउंड नट आपको आता है क्या चीज़ में आता है, ग्राउंड नट आपको फल में आता है। क्या चीज़ में आता है, फल में आता है ग्राउंड नट। क्या चीज़ में आता है, ग्राउंड नट फल में आता है। तो इसमें दो तीन गो दिया हुआ क्या चीज़, पोटैटो, ओनियन और टर्मरिक। तो इसमें ये तीनों है जो सब्जी में आता है। तो इसका सही आंसर क्या जाएगा, बी नंबर है जो आपको सही जाएगा। ये सब तो बहुत ईजी ईजी क्वेश्चन है, ऐसा अगर आप लोग से पूछ जाएगा तो आप लोग देखिएगा तुरंत लगा दीजिएगा, ठीक। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू में। फिफ्टी टू में क्या पूछा गया, फिफ्टी टू में है in which seeds there are consumption of endosperm in developing embryo. इसमें बोल रहा है In which of seed, मतलब कौन से सीड में consumption of endosperm in develop में में डेवलपिंग इम्ब्रायो, मतलब इम्ब्रायो डेवलपिंग करता है, ठीक। तो चलिए ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ कोकोनट, बी में दिया हुआ कैस्टर, सी में दिया हुआ पी, डी में मेज। इसका सही आंसर क्या है? बी पी है जो आपको सही आंसर है। क्या है? पी है जो आपको इसमें है, जो मतलब इन भी मतलब किस सीड में, तो यही एक जो है सी मटर का जो होता है बीज, consumption of endosperm in developing of seed, क्या सीड। चलिए तो आपको ऑप्शन नंबर सी है, पी है जो सही आंसर है। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री में। फिफ्टी थ्री में क्या पूछा गया है? फिफ्टी थ्री में है एनो एनेमोफिलस फ्लावर is usually, मतलब एनेमोफिलस जो एक फ्लावर होता है यूजुअली मतलब क्या। चलिए ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ अट्रैक्टिव, बी में दिया हुआ स्मॉल, सी में दिया हुआ कलरलेस, डी में दिया हुआ बोथ बी एंड सी। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? बी और सी। तो बी और सी क्या दिया हुआ? स्मॉल और कलरलेस होता है। क्या एमोफिलस फ्लावर है जो स्मॉल होता है और कलरलेस होता है। क्या होता है? स्मॉल और कलरलेस। तो आपको कौन सा है जो डी नंबर है जो आपको सही आंसर है। ये है जो आपको दो हज़ार तेरह में क्वेश्चन पूछा गया, तो हो सकता है फिर से रिपीट कर दिया जाए। तो आपको है जो बेहतर ढंग से ये सब क्वेश्चन जो है जहाँ पर लिखा हुआ है दो हज़ार तेरह चाहे दो हज़ार सत्रह दो हज़ार चौदह, मतलब तो उसको हो सकता है कि अगर रिपीट कर दिया जाए तो उससे बे उसको है जो बेहतर ढंग से याद करें, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर में। फिफ्टी फोर में दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है? फिफ्टी फोर में है आपको क्या है? फीमेल गैमीटोफाइट, क्या दिया हुआ है? Female gametophyte of angiosperm is called, जो मतलब क्या है, मतलब फीमेल गैमीटोफाइट ऑफ एंजियोस्पर्म मतलब उसको क्या कहते हैं, मतलब जो होता है क्या है। चलिए तो इसका ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है एंडियोस्पर्म, बी में दिया हुआ है एम्ब्रायोसैक, डी में दिया हुआ, सी में दिया हुआ एम्ब्रायो और डी में दिया हुआ जाइगोट। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? एम्ब्रायोसैक। तो इसका क्या होता है, इसका देख सुनिए, the female gametophyte is angiosperm plant is called embryo sac होता है। और एम्ब्रायोसैक को हम यहाँ पर कह सकते हैं मेगा गैमीटोफाइट भी कह सकते हैं। क्या कहते हैं? मेगा गैमीटोफाइट भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर ऐसे सिर्फ दिया हुआ है एम्ब्रायोसैक, तो इसका ये बी है जो सही आंसर है। आपको अगर बाय the way अगर हटा करके चेंज करके अगर दे दे एम्ब्रायोसैक के जगह गैमीटोफाइट, तो क्या कीजिएगा? तो इसका सही आंसर क्या जाएगा? गैमीटोफाइट, मेगा गैमीटोफाइट भी जा सकता है, ठीक। तो इसका मैंने क्या बतलाया था, फीमेल गैमीटोफाइट इन एनजीओ मतलब एंजियोस्पर्म में एंजियोस्पर्म प्लांट, मतलब the female gametophyte में एंजियोस्पर्म प्लांट और जो रहता है उसको मतलब एम्ब्रियो सैक है जो कहते हैं, इसमें दिया मतलब female gametophyte of angiosperm is called embryo sac, और या मतलब एम्ब्रियो सैक और उसको हम क्या कर सकते हैं, मेगा गैमीटोफाइट भी कह सकते हैं, ठीक। तो इसको हम लोग ने देखा, क्या देखा, बी नंबर है जो इसका सही आंसर है, एम्ब्रियो सैक। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव में। फिफ्टी फाइव में दिया हुआ क्या दिया हुआ है, फिफ्टी फाइव में है क्या है, फिफ्टी फाइव नंबर क्वेश्चन देखिए, पहले क्वेश्चन में दिया हुआ आपको फिफ्टी फाइव नंबर में दिया हुआ क्या, egg apparatus consist of, egg apparatus consist of. चलिए ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ एग, बी में दिया हुआ egg and polar nucleus, C में दिया हुआ एग एंड एंटीपोडल सेल, या डी में दिया हुआ एग एंड सिनर्जिड। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? मैंने पहले भी ये क्वेश्चन को है जो बेहतर ढंग से समझाया है, क्या होता है, कैसे होता है, सिनर्जिड का मतलब सिनर्जिड कौन नेचर का होता है, पूरा हम मैंने बतलाया था उस समय, ठीक। तो इसका सही आंसर क्या जाएगा आपको, डी नंबर है जो आपको सही जाएगा, एग एंड सिनर्जिड है जो सही आंसर जाएगा। क्या जाएगा? एग एंड सिनर्जिड है जो सही आंसर जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स में। फिफ्टी सिक्स में क्या पूछा गया है, फिफ्टी सिक्स में है क्या, चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स में। फिफ्टी सिक्स में है cross pollination is a beneficial because, क्यों beneficial because it result in, because it's result in. चलिए तो इसका ऑप्शन नंबर ए में दिया formation of male offsprings, B में दिया हुआ बीकर प्रोजेनी है, सी में दिया हुआ बेटर प्रोजेनी और डी में दिया हुआ फॉर्मेशन ऑफ सीड। तो इसका सही आंसर क्या जाएगा बच्चा लोग? इसका सही आंसर जाएगा सी नंबर बेटर प्रोजेनी, मतलब बेहतरीन प्रोजेनी। क्या जाएगा? बेटर प्रोजेनी है जो इसका सही आंसर जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन में। फिफ्टी सेवन में पूछा गया है, क्या पूछा गया है? पूछा गया है the deposition of pollen grain on the stigma of another flower is same plant is called. तो इसका चलिए ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ डाइकोगेमी, बी में दिया हुआ गेटोनोगेमी, सी में दिया हुआ है साइनोगेमी, या डी में दिया हुआ हाइड्रोगेमी। तो इसका सही आंसर क्या जाएगा बच्चा लोग? इसका सही आंसर जाएगा जेटियोगेमी है जो सही आंसर जाएगा, गेटोगेमी है जो सही आंसर जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी क्या दिया हुआ। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन में क्या दिया हुआ, which in the following is absent in endosperm. इसमें से कौन मतलब कौन, ये जो दिया हुआ चार ऑप्शन, इसमें से मतलब चूज करना है कि कौन सा मतलब है जो इंडोस्पर्म में एब्सेंट रहता है। चलिए तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ एक, बी में दिया हुआ टू पोलर, मतलब ये दोनों तो नहीं होगा, उस समय हमने देखा था एक भी नहीं होगा, टू पोलर न्यूक्लियाई भी नहीं होगा। तो सी में दिया हुआ माइक्रोस्पोरोफाइटिक सेल, ये ये है जो लग रहा है, क्या है कि हम लोगों ने देखा था सी है जिसका सही आंसर है, क्या होगा, माइक्रोस्पोरोफाइटिक सेल है जो एब्सेंट रहता है इंडोस्पर्म में। डी भी है जो प्रेजेंट रहता है, एंटीपोडल भी है जो प्रेजेंट रहता है। क्या देखा हम लोगों ने, C number microsporophytic cell है जो एब्सेंट रहता है इंडोस्पर्म में। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं question number question number fifty nine में। फिफ्टी नाइन में दिया हुआ है which in the following is absent in anther cell, मतलब दिया हुआ है, मतलब इसमें से कौन है जो एंथर सेल में से एब्सेंट रहता है, क्या रहता है, एब्सेंट रहता है। इसको है जो ऑप्शन को चूज कीजिए, कौन है जो एब्सेंट रहता है, क्या दिया हुआ है, कौन है जो इसमें से एब्सेंट रहता है, मतलब एब्सेंट रहता है एंथर सेल में। क्या रहता है? एंथर सेल में से एब्सेंट रहता है। चलिए ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है इंडोथिकम, बी में दिया हुआ मिडिल लेमला, सी में दिया हुआ टेप्टम, डी में इंटेगुमेंट। तो इसका सही आंसर है जो कौन है, इसमें से कौन एब्सेंट रहता है? इंटेगुमेंट है जो एब्सेंट रहता है, इंटेगुमेंट है जो एब्सेंट रहता है एंथर सेल में से। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर साठ में। साठ में पूछा गया aril is edible in which of the following fruit. ये जो है बच्चा लोग आपको पंद्रह में भी आया है, सोलह में भी आया, हो सकता है कि आपको दो हज़ार बाईस में ये क्वेश्चन पूछ दिया जाए, इसलिए बेहतर से बेहतर ढंग से एकदम पढ़ने का। इसका है जो एरिल से आपको है जो अगर नहीं तो इनोवा रहे, चाहे लीची रहे, चाहे मायरी स्टिका रहे, कोई भी रहेगा ना तो हो सकता है बाद अभी आपसे पूछ लेगा। तो ये है जो बेहतर ढंग से आप याद कीजिएगा, ठीक। एक क्वेश्चन आना ही आना है, हम लोग भी एग्जाम दिए थे उस समय भी आया था, ठीक है बच्चा लोग। तो आप लोग बेहतर से बेहतर एकदम पढ़ने का कोशिश कीजिए, हम बेहतर से बेहतर समझा रहे हैं, आप लोग भी कोशिश कीजिए कि बेहतर से बेहतर पढ़ें। और जितना भी दोस्त है चाहे कोई भी नज़दीकी है उनको भी है शेयर करें, बतलाएं कि ये क्वेश्चन ऐसे है जो आप भी है जो इसको याद करिए और एग्जाम देने जाएगा तो बेहतर से बेहतर एग्जाम जाएगा, ठीक। तो चलिए हम क्वेश्चन देख रहे हैं कौन सा, साठ नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं। साठ नंबर में क्या दिया हुआ, सिक्सटी नंबर में ये है जो आपको रिपीट किया गया पंद्रह में भी और सोलह में भी, ठीक। चलिए तो देखिए इसका दिया हुआ aril is edible in which of the following, मतलब एरियल जो है, मतलब एरियल जो एक खाने वाला जो होता है भाग, मतलब वो किस, मतलब इसमें से किस में है जो पाया जाता है और खाते हैं, ठीक, जो कौन सा फ्रूट में। चलिए तो ऑप्शन नंबर ए में दिया मायरी एस्टिकिया, बी में दिया लीची, सी में दिया हो एनोना और डी में दिया ऑल ऑफ this. तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर आपको बच्चा लोग होगा जो डी है जो सही आंसर। लीची के भी मतलब एरियल जो होता है अंदर गुदा वाला उसको एरियल कहते हैं, वो खाने वाला भाग होता है। एनोना भी होता है, एनोना एक प्रकार जो क्या है एक शुगर एप्पल है, ये ट्रॉपिकल फ्रूट है। क्या है? ट्रॉपिकल फ्रूट है, इसको हम शुगर एप्पल भी कहते हैं। Annona is a more commonly known as sugar apple, क्या कहते हैं? शुगर एप्पल भी कहते हैं, ठीक। ये ट्रॉपिकल फ्रूट है। ये जो है बच्चा लोग मायरी अस्टिका, ये भी है जो मतलब इसका भी है जो एरियल एडेबल मतलब खाया जाता है, ये ये भी है जो खाया जाता है मारिया अस्टिका। इसका है जो विशेष रूप से मुझे पता नहीं है कि कैसा फ्रूट होता है, लेकिन एनोना है जो एक प्रकार का है जो शुगर एप्पल है, ठीक है, ये ट्रॉपिकल फ्रूट है ये। और लीची तो आप लोग को पता है कि अंदर वाला जो वाइट वाला जो पार्ट होता है उसको एरियल मतलब वो खाने वाला है जो खाते हैं। लीची तो आप लोग खाते ही हैं, पता ही है कैसा होता है नहीं होता है जब। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर साठ में। साठ में पूछा गया, क्या पूछा गया है सिक्सटी वन नंबर क्वेश्चन में, a the part where ovule is attached with funiculus is called. इसमें बोल रहा है the part of ovule, मतलब the part of ovule where जहाँ हाँ मतलब ओव्यूल अटैच कर मतलब के साथ फ्यूनिकुलस के साथ, तो उसको मतलब क्या मतलब क्या होता है, ठीक। चलिए ऑप्शन नंबर ए में दिया चल चलाजा, बी में दिया माइक्रोपाइल, सी में दिया हुआ थाइलस, डी में न्यूक्लियस। तो इसका सही आंसर क्या होगा, किसके साथ होता है, न्यूक्लियस है जो सही आंसर होगा डी नंबर। क्या चीज इसमें क्या होगा, the part where ovule is attached with the funiculus is called क्या होगा, न्यूक्लियस है जो सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू में। सिक्सटी टू में क्या पूछा गया है, सिक्सटी टू में है the stall मतलब स्टाल क्या दिया हुआ है, सिक्सटी टू नंबर में दिया हुआ the stalk of ovule is called, मतलब मतलब उसको क्या कहते हैं, the stalk of ovule is called मतलब क्या। चलिए तो ऑप्शन नंबर ए में दिया फुनिक्यूलस, बी में दिया हुआ कैरून कार कार अंकल, सी में दिया हुआ न्यूक्लियस, डी में दिया हुआ पेडिकल, तो पेडिकल। तो चलिए ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा होगा सही, इसमें है जो आपको कौन सा होगा सही, ए नंबर है जो आपको सही होगा। क्या होगा, क्या होगा इसका, इसका ए नंबर है जो आपको सही होगा। क्या होगा, the stalk of ovule is called funiculus. इसका जो सुनिए क्या होता है, stalk of the ovule is called fun funiculus, या उसको हम फ्यूनिक्यूलाई भी कहते हैं। इसका मतलब कब जरूरत, मतलब this is needed for attachment of ovule is placenta in the ovary. Ovary में है जो मतलब प्लेसेंटा इन ओवरी, मतलब इसमें दिया क्या हुआ, ये अटैच रहता है ovule in placenta in the ovary में, ओवरी में क्या, ओवरी में क्या, ओवरी में, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री में। सिक्सटी थ्री में क्या दिया, सिक्सटी थ्री में दिया हुआ आपको क्या, चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री में देखते हैं हम लोग। सिक्सटी थ्री में दिया हुआ the germination of seed in which cotyledons comes on land is called. चलिए इसमें बोल रहा है the germination of seed, मतलब जर्मी सीड का मतलब जो जर्मिनेशन होता है which cotyledons comes on land, land पे आता है। चलिए ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ हाइपोकोटाइल, बी में दिया हुआ एपिकोटाइल, सी में दिया हुआ हेट्रोथाइले, अब डी में दिया हुआ नन। तो इसका सही आंसर एपिकोटाइल है जो आता है मतलब लैंड पे, क्या ऑन लैंड पर मतलब आता है, कोटिलेडन कम ऑन लैंड मतलब ऊपर जमीन पे आता है, ठीक, एपिकोटाइल उसको कहते हैं। जर्मिनेशन ऑफ सीड का जब होता है, मतलब सीड का जर्मिनेशन होता है, तो बीज कोटाइल मतलब मतलब कौन सा है जो कोटाइल है जो लैंड के ऊपर आता है। चलिए तो इसका सही आंसर क्या देखा हम लोगों ने, देखा एपिकोटाइल देखा, क्या देखा, एपिकोटाइल है जिसका सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं question number sixty three four. Sixty four में क्या पूछा गया, सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन में है क्या है, देखिए सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन में the father of India angiospermic embryology, मतलब इन मतलब जो एंजियोस्पर्मिक एम्ब्रायोलॉजी है उनके मतलब इंडियन फादर कौन है। चलिए इंडियन फादर कौन है, ऑप्शन नंबर ए में दिया बी एम जॉर्नी, बी में दिया B L Swami, D C में दिया आर एन कपिल, डी में दिया पी महेश्वरी, पी महेश्वरी। तो ये इसका सही आंसर क्या होगा बच्चा लोग, इसका सही आंसर क्या है, पी महेश्वरी है जो आपको सही आंसर है। उनका क्या नाम है, पूरा नाम पंच पंचआना पंचआना महेश्वरी, ठीक, पंचवानम महेश्वरी, उनका जो जन्म हुआ था, उनका जन्म हुआ था आपको नवंबर में हुआ था, नौ नवंबर को उन्नीस सौ चार ईस्वी में। हो सकता है बाय the way आपसे पूछ लिया जाए, तो इसलिए है जो याद करने की कोशिश कीजिए, याद कर लीजिएगा तो क्या होगा। नाम आप जान ही रहे हैं कि इसका सही आंसर आपको जी मतलब डी जा रहा है, पी महेश्वरी। पूरा नाम है पंचनाना महेश्वरी, पूरे नाम है जो बेहतर ढंग से पी महेश्वरी। हो सकता है कुछ और दे दे, यहाँ पर चेंज कर दे, तो आप लोग है जैसे ही लगा दीजिएगा, नहीं पूरा नाम याद कर लीजिए क्या है, पंचआना महेश्वरी, पंचआना महेश्वरी है, क्या पंचआना महेश्वरी है। चलिए, इनका जो जन्म हुआ था नौ नवंबर को हुआ था उन्नीस सौ चार ईस्वी में, ठीक, अठारह मई उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में है जो इनका देहांत हो, मतलब ये मतलब डेड कर गए, ठीक, इकसठ साल में, इकसठ साल में ही ये डेड कर गए। और इनका मतलब जो घर था कहाँ, जयपुर के ये रहने वाले थे, ठीक, ये कहाँ के, ये जो थे ये मतलब जो होता है ना पेड़ पौधे का मतलब वनस्पति विज्ञान के जो थे ये मतलब साइंटिस्ट थे एक तरह से जो कहिएगा, मतलब उसी पर है, वनस्पति विज्ञान से ये मतलब जुड़े हुए थे, उसी के बारे में खोज करते रहते थे, क्या उसी के बारे में खोज करते रहते थे, ठीक। इनका पूरा नाम क्या है, पंच पंचनाना महेश्वरी, क्या पंचनाना महेश्वरी, ठीक। इनका मतलब जन्म कब हुआ था, इनका जन्म हुआ था नौ नवंबर को उन्नीस सौ चार ईस्वी में, और डेट मतलब किए थे अठारह मई उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी को। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर पैंसठ में। पैंसठ में क्या पूछा गया है, पैंसठ में है आपको क्या, एरियल is edible. उसमें हम लोगों ने देखा था ऊपर भी क्वेश्चन बच्चा लोग क्या था, एरियल is edible, मतलब एरियल जो होता है मतलब कि इसमें से ऑप्शन नंबर में कौन है जो मतलब खान में मतलब किसमें है जो एरियल खाने वाला भाग होता है। चलिए ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ एनोना, बी में दिया हुआ एप्पल, सी में दिया हुआ ऑरेंज, डी में दिया हुआ है ऑल। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, ए नंबर। हम लोगों ने देखा था बच्चा लोग वहाँ पर एनोना, एनोना को मैंने बतलाया था, यह है जो मतलब ए मोस्ट कॉमनली इसको नोन एज मतलब सोन सुपर अथी शुगर एप्पल कहते हैं, इसको क्या कहते हैं, शुगर शुगर एप्पल कहते हैं, क्या शुगर एप्पल कहते हैं। इसको मतलब जो है ये ट्रॉपिकल फ्रूट है, ट्रॉपिकल फ्रूट है एनोना, क्या है, ट्रॉपिकल फ्रूट है। ये है जो aerial is edible in annona, aerial. और लीची हम लोगों ने देखा था वहाँ पर एक ऑप्शन वहाँ पर दिया था माइग्री क्रिस्टिया कुछ करके दिया हुआ था, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स में। सिक्सटी सिक्स में क्या पूछा गया है, सिक्सटी सिक्स में है in pollen grain B his vitamin is mainly found, मतलब पोलन ग्रेन में है कौन सा विटामिन है जो मतलब मेनली फाउंड करता है। चलिए तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है विटामिन बी, विटामिन और बी में दिया विटामिन ए, और सी में दिया हुआ विटामिन डी है, और डी में दिया हुआ विटामिन सी। तो इसका सही आंसर क्या जाएगा बच्चा लोग, इसका मतलब सिक्सटी सिक्स का सही आंसर क्या जाएगा, ए, इसका सिक्सटी सिक्स का सही आंसर है, सिक्सटी सिक्स का सही आंसर आपको ए नंबर विटामिन बी है जो सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं question number sixty seven. Sixty seven में क्या पूछा गया, सिक्सटी सेवन में पूछा गया आपको क्या क्वेश्चन, जो देखिए सिक्सटी सेवन में देखिए क्वेश्चन नंबर है the study of pollen and spore is called, मतलब the study of pollen और मतलब पोलेन और स्पोर के बारे में जो मतलब अध्ययन किया जाता है, पढ़ा जाता है, उसको हम मतलब क्या कहते हैं, क्या कहते हैं? पोलेन और स्पोर के मतलब के बारे में जो पढ़ा जाता है उस अध्ययन को हम क्या कहते हैं। चलिए ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ पैलेनो पैलेनोलॉजी और बी में दिया है मॉर्फोलॉजी, सी में दिया फाइको फिजियोलॉजी और डी में दिया है साइटोलॉजी। तो इसका सही आंसर क्या जाएगा? इसका सही आंसर ए नंबर है, फाइनोलॉजी है जो आपको सही आंसर होगा। क्या होगा? फाइनोलॉजी है जो आपको इसका सही आंसर होगा। क्या होगा? फाइनोलॉजी है जो आपको सही आंसर होगा। चलिए इस पर हम थोड़ा बोलते हैं फाइनोलॉजी क्या है, मतलब कैसे इसको मतलब जो अध्ययन करते हैं पोलन और स्पोर के बारे में, ठीक, थोड़ा समझिए। Palynology is the study of plant pollen and spores and certain microscopic plankton organism collectively termed palynomorphs, उसको palynomorph both living and fossil form। क्या? लिविंग और फोसिल फॉर्म, मतलब पराग और बीजाणु के अध्ययन को हम लोग क्या कहते हैं? पैलिनोलॉजी कहते हैं। क्या? पाइलेनोलॉजी कहते हैं, प्लेनोलॉजी कहते हैं। क्या चीज़ हम लोग कहते हैं? पराग और जीवाणु, मतलब पराग और बीजाणु के अध्ययन को हम लोग क्या कहते हैं? पैलिनोलॉजी कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर क्या देखते हैं सिक्सटी एट में। सिक्सटी एट में दिया हुआ क्या आपको क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट में दिया हुआ है the process of production of seed without fertilization. इसमें दिया हुआ है the process of production, मतलब प्रोडक्शन मतलब प्रोड्यूस होता है एंड सीड विदाउट फर्टिलाइजेशन मतलब बिना फर्टिलाइजेशन के। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है एपोमिक्सिस, बी में दिया पोलिनेशन, सी में ट्रिपल फ्यूजन, डी में नन। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा बच्चा लोग? एपोमिक्सिस। क्या होगा? The the process of production of seed without fertilization is called apomixis होगा सही आंसर है, ठीक, ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन में क्या पूछा गया। सिक्सटी नाइन में आपको क्या है, सिक्सटी नाइन में है आपको क्या है क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर दिया हुआ है pollination by insect is called, मतलब इंसेक्ट में जो पोलिनेशन होता है हम उसको क्या कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ ओरिएंटोफिली, बी में दिया हुआ एंटोमोफिली है, सी में दिया हुआ हाइड्रोफिली है, डी में दिया हुआ है चीरोपेट्रोफिली। ये हम लोगों ने पहले भी देखा था, ये क्वेश्चन है जो रिपीट किया गया है, तो वहाँ पर कुछ मतलब चेंज करके लिखा हुआ था, यहाँ पर कुछ और है। तो चलिए, तो ये है जो इसका सही आंसर आपको क्या जाएगा, बी नंबर है जो आपको सही आंसर जाएगा, एन एंटोमोफिली है जो आपको सही आंसर जाएगा। क्या जाएगा? एंटोमोफिली है जो आपको सही आंसर जाएगा। इसमें क्या होता है जो सुनिए, pollinator range of physically agent specially the wind, wind pollination is called anemophily. Wind, इसमें हम लोगों ने पहले देखा था, विंड भी देखा था, सुनिए तब क्या चीज होगा, wind pollination is called anemophily. यहाँ पर दिया पोलिनेशन ऑफ इंसेक्ट, वहाँ पर मतलब जो हम बतला रहे हैं wind pollination of is called anemophily. और Bio biotic agent such as insect, bird, bat and other animals pollination by insect is called entomophily. Entomophily by bird orient, और बर्ड के साथ जो होता है उसमें कोई क्या होता है, ओरिएंटोफिली कहते हैं। क्या? ओरिएंटोफिली कहते हैं। और इसमें बैट्स जो होता है, बैट चमगादड़ जो होता है उसके साथ जो मतलब होता है पोलिनेशन ऑफ, अगर बैट्स रहता चमगादड़ तो उसको होता तो उसको कहते हैं चीरोपेट्रोफिली। क्या कहते हैं? चीरोपेट्रोफिली कहते हैं। डी नंबर जो दिया हुआ है चीरोपेट्रोफिली है। अगर बैट का रहता तो ये सही आंसर होता। इंसेक्ट का दिया हुआ है पोलिनेशन ऑफ इंसेक्ट तो एन एंटोमोफिली होगा, ठीक। और ये जो दिया हुआ है आपको क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ ओरिएंटोफिली। ओरिएंटोफिली है जो किसके साथ, बर्ड के साथ, पंछी के साथ वो होता है। क्या? पंछी के साथ, ठीक। और ये जो मैंने बतलाया आपको एक बतलाया क्या, विंड के साथ होता है, उसको हम एनमोफिली कहते हैं। चलिए और देखते हैं सत्तर नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। सेवेंटी नंबर क्वेश्चन में है the male reproductive unit of flowering plant, मतलब जो मतलब male reproductive unit of flower, मतलब फ्लावरिंग प्लांट में जो मेल रिप्रोडक्टिव यूनिट रहता है कौन है। चलिए ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ क्या है उसमें से, ठीक। चलिए हम लोग देखते हैं, ए दिया हुआ स्टेमेन, बी दिया हुआ पिस्टल, सी दिया हुआ पोलन सैक, बी पोलन। तो इसमें मेल रिप्रोडक्टिव यूनिट में जो रहता है फ्लावरिंग प्लांट में, तो उसमें जो कौन रहता है, तो इसमें जो रहता है स्टेमेन है जो आपको रहता है। क्या रहता है? स्टेमेन है जो आपको रहता है। सत्तर नंबर क्वेश्चन में हम लोगों ने क्या देखा, the male reproductive unit of flowering plant is stamen. क्या होगा आंसर? स्टेमेन है जो आपको आंसर होगा। ए नंबर है जो आपको, ये है जो आपको flowering plant male reproductive plant में। और वही अगर रहता फीमेल रिप्रोडक्टिव प्लांट में तो क्या रहता, ए पिस्टल है जो आपको रहता। क्या रहता? पिस्टल है जो आपको रहता। चलिए यहाँ पर देखिए दिया हुआ ना पिस्टल। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन में। सेवेंटी वन में क्या पूछा गया है, सेवेंटी वन में पूछा गया था female reproductive unit of a flowering plant is called. चलिए देखिए हम अभी ने बोला, मैंने बोला ना कि यहाँ पर मतलब पिस्टल होगा, वही देखिए क्वेश्चन है जो नीचे रिपीट कर दिया गया है। चलिए यहाँ पर क्या दिया हुआ, ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ पिस्टल, बी में दिया हुआ स्टेमन, स्टेमन है मैंने देखा क्या चीज़ मेल रिप्रोडक्टिव में, यहाँ फीमेल रिप्रोडक्टिव यूनिट बोल रहा है, ठीक। चलिए और ये दिया हुआ सी पोलन सैक, डी दिया हुआ नन। इसका सही आंसर क्या जाएगा बच्चा लोग, मैंने अभी बोला था ना पिस्टल है जो फीमेल रिप्रोडक्टिव यूनिट का फ्लावरिंग प्लांट में होता है। चलिए तो इसका सही आंसर क्या देखा हम लोगों ने, पिस्टल देखा आपको सही आंसर क्या क्या देखा। अब बच्चा लोग हम पूरा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा अंत तक देखिए और दूसरों को भी शेयर करिए, बतलाइए कि बेहतर से बेहतर वो भी है जो रिजल्ट ला सके, ठीक है बच्चा लोग। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू में। इस मैंने उसका देखा क्या, female reproductive unit of seventy one का female reproductive unit flowering plant is called pistil है, जो उसका सही आंसर देखा था। क्या देखा था? पिस्टल है जो सही आंसर देखा था ए, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं seventy two number question. Seventy two number question में क्या दिया हुआ है, दिया हुआ था क्लियरली विजिबल पोर्स और stomata in outer coat of pol pollen grain is called, मतलब दिया हुआ था क्लियरली मतलब विजिबल मतलब दिखा विजिबल स्पोर मतलब विजिबल स्पोर और स्टोमाटा इन आउटर कोट मतलब बाहरी कोट को मतलब outer coat of pollen grain is called मतलब उसको क्या कहते हैं, ठीक। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, ए दिया हुआ एक्सीन, बी में दिया हुआ है इनर कोट, सी में दिया हुआ जर्मिनल पोर्स और डी में दिया हुआ जर्म सेल। तो इसका सही आंसर क्या जाएगा, C number germ pore germinal pore है जो आपको सही आंसर जाएगा। क्या होगा इसका पूरा, इसका पूरा होगा the clearly visible pore और stomata in outer coat of pollen grain is called, क्या होगा, जर्मिनल पोर होगा। क्या होगा आंसर, जर्मिनल पोर। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री में। सेवेंटी थ्री में पूछा गया है क्या, pollen sac is a four celled structure in which found at its four corner, मतलब इसमें से किस में है चार कॉर्नर जो मतलब फाउंड पाए मतलब पाए जाते हैं, ठीक। चलिए इसमें देख रहे हैं ए नंबर में दिया माइक्रोस्पोरोफाइट, बी में दिया हुआ पैलेन पोलेनिकिट, सी में दिया टेपेटम, डी में दिया हुआ है प्रोटोप्लाज्मा। तो इसका सही आंसर क्या जाएगा, इसका सही आंसर क्या जाएगा, pollen sac is a four celled structure in which found in four corner. तो चलिए इसका सही आंसर क्या जाएगा, इसका सही आंसर जाएगा माइक्रोस्पोरोफाइट है जो सही आंसर जाएगा। चलिए आगे बढ़ते देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर में। सेवेंटी फोर में पूछा गया which one is the following is an aquatic grass, मतलब which one मतलब इसमें से किस मतलब कौन है एक मतलब एक कौन है जो इस मतलब चारों ऑप्शन में से जो एक्वेटिक ग्रास का मतलब जो है, ठीक। चलिए तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ वैलिसनेरिया, बी में दिया हुआ हाइड्रेला, सी में दिया हुआ जोएस्ट्रा, डी में दिया हुआ ऑल। तो इसका सही आंसर क्या होगा, इसका सही आंसर होगा क्या, which which one is the following is an aquatic grass. तो इसका सही आंसर क्या होगा, इसका सही आंसर है जो सी नंबर है जोएस्ट्रा है जो आपको सही आंसर। क्या बच्चा लोग, जोएस्ट्रा है जो आपको सही आंसर है। बेहतर से बेहतर ढंग से आप लोग पढ़ने का कोशिश कीजिए, हम भी कोशिश कर रहे हैं कि आप लोग अच्छा से अच्छा एकदम नाइन्टी प्लस मार्क लाएं। चलिए तब चलिए आप लोग है जो एकदम बेहतर से बेहतर पढ़ने का कोशिश कीजिए। इसका सही आंसर क्या देखा, which one of the following is an aquatic grass, क्या देखा आंसर सी नंबर जोएस्ट्रा है जो सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर पचहत्तर। पचहत्तर में पूछा गया सेवेंटी फाइव नंबर में which one is the male reproductive part of the flower. वहां पर दिया हुआ था क्या, यहाँ पर देखिए सुनिए, तो इसमें दिया हुआ which one of the male reproductive part of a flower, मतलब मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट ऑफ मतलब फ्लावर का। चलिए ऑप्शन नंबर ए में दिया गाइनोसियम, बी में दिया हुआ एंड्रोसियम, सी में दिया हुआ पिस्टल, डी में ओवरी। तो इसका सही आंसर क्या जाएगा बच्चा लोग, पचहत्तर का सही आंसर आपको जाएगा बी नंबर है जो आपको एंड्रोसियम होता है। क्या चीज, male reproductive part of flower मतलब फ्लावर का क्या होता है, एंड्रोसियम है जो आपको सही आंसर होगा। क्या होगा, एंड्रोसियम है जो आपको सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स में। सेवेंटी सिक्स में क्या दिया हुआ है, सेवेंटी सिक्स में दिया हुआ है आपको सेवेंटी सिक्स में which one of the female reproductive, वहां पर मेल दिया होता है यहाँ पर फीमेल है। Which one of the Which one is the female reproductive part of flower. चलिए ऑप्शन नंबर ए में दिया गाइनोसियम, बी में दिया एंड्रोसियम, सी में स्टेमन, डी में पोलेन। तो इसका सही आंसर क्या जाएगा बच्चा लोग? इसका सही आंसर क्या जाएगा? इसका सही आंसर है ए नंबर गाइनोसियम है जो इसका सही आंसर है। क्या है? गाइनोसियम है जो आपको सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन में, सतहत्तर नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ क्या, इसमें दिया हुआ process of fusion of haploid cell. क्या दिया हुआ है? Process of fusion of haploid cell. क्या दिया हुआ है? Process of fusion of haploid cell. चलिए तो इसका सही आंसर क्या देखिए, ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ सेल, बी में मियोसिस, सी में म्यूटोसिस, डी में सिनगैमी। क्या दिया हुआ है? डी में सिनगैमी है जो दिया हुआ है। क्या है? सिनगैमी है जो दिया हुआ है। चलिए तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर डी नंबर सिनगैमी है जो आपको होगा। The process of fusion in haploid cell, जो मतलब हैप्लॉइड सेल में जो फ्यूजन का मतलब जो फ्यूजन होता है, the fusion the process of fusion of haploid cell, उसको क्या कहते हैं? सिनगैमी कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं question number seventy eight number question में पूछा गया the function of tapetum, the मतलब टेमेटम का जो फंक्शन होता है उसको हम क्या कहते हैं। चलिए ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ प्रोटेक्टिव, बी में दिया हुआ न्यूट्रेटिव, सी में दिया रिस्पायरेटरी, डी में ऑल ऑफ एवर। तो इसका सही आंसर क्या जाएगा आपको? फंक्शन ऑफ टेपेटम का क्या जाएगा? बी नंबर है जो आपको सही जाएगा, न्यूट्रेटिव है जो इसका सही आंसर है। क्या है? Nutritive. Function of tapetum is nutritive. चलिए आप आप देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन में, सेवेंटी नाइन में पूछा गया sexual reproduction of flowering plant was discovered by, मतलब जो sexual reproduction of flowering plant जो है उसको किसने डिस्कवर्ड किया? तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है कैमेरियस, और बी में दिया है नोस्टियंस, और बी सी में दिया स्टारबर्स, और डी में दिया महेशबारी। तो इसका महेशबारी तो हम लोगों ने क्या देखा था, पी महेशबारी जो थे क्या चीज़ थे वो है जो किस चीज़ का खोज किए थे पी महेशबारी, वो खोज किए थे आपको किस चीज़ का, father of Indian angiosperm, father of क्या चीज़ थे, फादर ऑफ इंडिया इंडियन थे, फादर ऑफ इंडियन एंजियोस्पर्म। ठीक, चलिए यहाँ पर क्या होगा आपको ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर क्या देखे थे हम लोगों ने, हम लोग सेवेंटी नाइन में देखा sexual reproduction of flowering plant was discovered by, मतलब किसने डिस्कवर किया। ठीक, तो इसका सही आंसर क्या देखा, कार्मेरियस है जो इसका सही आंसर है। ए नंबर है जो आपको सही आंसर है, कार्मेरियस है जो इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर लास्ट है आपको अस्सी नंबर में, अस्सी नंबर क्वेश्चन है the pollen is, pollen है जो क्या है, मतलब पोलेन है जो क्या, the pollen is, ठीक, पोलेन मतलब क्या, मतलब पोलेन क्या है, हैप्लॉइड है, डिप्लॉयड है या ट्रिप्लॉयड है या टेट्राप्लॉइड है। चलिए ऑप्शन नंबर ए में क्या देखा है, हैप्लॉइड, बी में डिप्लॉयड, सी में ट्राइप्लॉइड और डी में दिया टेट्राप्लॉइड। तो इसका सही आंसर क्या जाएगा, ए नंबर है, पोलेन है जो क्या है, हैप्लॉइड सेल है, मतलब हैप्लॉइड है, क्या है, पोलेन है जो हैप्लॉइड है, क्या है, पोलेन है जो haploid microgametophytic generation in seed plant. क्या, pollen is the haploid microgametophytic generation in seed plant and is to considered To the male partner in sexual reproduction. क्या sexual reproduction, क्या इसका देखा पोलन है, मतलब पोलन एक हैप्लॉइड है, क्या है हैप्लॉइड है, पोलन क्या है हैप्लॉइड है। तो ठीक है बच्चा लोग, आज हम लोग देखते हैं इतना ही। आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को है जो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दें कि आपको वीडियो वीडियो ताकि सभी वीडियो का नोटिफिकेशन है जो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़िए कि आपको बेहतर से बेहतर है जो नंबर आए, अच्छा एग्जाम जाए। ठीक, दो हज़ार बाईस का एग्ज़ाम बहुत अच्छा जाए इसके लिए। ठीक, तो आप लोग को हम वी वी आई लेकर के आए हैं। कुछ है जो क्वेश्चन हम लोगों ने सब्जेक्टिव का भी दिया था, तेरह क्वेश्चन, तेरह या पंद्रह क्वेश्चन के आसपास। ठीक, तो आप लोग है जो वो भी क्वेश्चन देख लीजिएगा, हम फिर लेकर के आएंगे और कल लेकर के आएंगे फिर हम है जो चालीस क्वेश्चन। आप लोग एक एक क्वेश्चन को बारीकी से, अगर जहां दिक्कत होता है तो पूछने का कमेंट, हम तो हमेशा बोलते हैं कमेंट सेक्शन में जाइए कमेंट कीजिए, जहां भी दिक्कत हो रहा है आप पूछिए कि आप सर यहां पर थोड़ा इस ढंग से बतलाते तो बेहतर ढंग से समझते, जो जिस टाइप का जो भी दिक्कत हो आप है जो मतलब पूछिए बेझिझक। ठीक है, और जो बेहतर से बेहतर करने का कोशिश कीजिए, मतलब हमेशा है जो अच्छी ढंग से पढ़ाई कीजिए। और एक हम तो हमेशा बोलते हैं कि कॉपी पे आप बाय the way सही से अगर लिख लें और जाने से एक दो दिन पहले पूरा अच्छी तरह से और देख लें। अभी भी पढ़े, हम ऐसा नहीं कहते कि अभी नहीं पढ़े, अभी भी पढ़ते रहिए, सब कुछ देखिए, पढ़ते रहिए बेहतर ढंग से। ठीक है बच्चा लोग, तो आज के लिए इतना ही, और कल लेकर के आएंगे चालीस क्वेश्चन। ठीक है, धन्यवाद। ठीक है, और सब्सक्राइब करें, शेयर करें, मतलब जितना बच्चा है जो जुड़े, ठीक, और लाइक करें। ठीक है बच्चा लोग, आज के लिए इतना ही।